सो ये गाईज आज की इस वीडियो में हम लोग अनपैक करने वाले है SBI IRCTC क्रेडिट कार्ड जो की कुछ इस तरीके से पाउच में आपको डिलिवर्ट किया जाता है इस वीडियो में इसकी unpacking वीडियो, इसके charges, benefit और apply का process बताएंगे So please इस वीडियो को जो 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 एक like कर दिजएगा A latest update of work लिए आप मारा टेलिग्राम जाये जोइन कर सकते हो Link आपको description में मिल जाएगा So let's get straight to the video So credit card आपको कुछ इस तरीके के पाउच में डिलिवर्ट किया जाता है जिसमें सबसे पहले इसका एक overview आपको देखने को मिल जाएगा हमने से already cut कर लिया है तो जैसे सारे documents आपको सभी credit card मिलते हैं सेम आपको इसमें भी मिलेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे बताया गया है कि आप अपने credit card को sbicard.com में ले जाकर register कर सकते हो इससे क्या होगा कि इससे आप अपने card को handle कर सकते हो जैसे कि bill pay करना हो गया card का statement देखना हो गया सार आप इसी में कर पाँगे यहाँ पे steps बताया गया है कि किन किन steps से आप यहाँ पे card को register कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे FAQ का यहाँ पे दो आपको papers देखने को मिलेगा जो आपको पढ़ने के ज़रूरत नहीं पढ़ेगी लेकिन यहाँ पे बहुत सारे charges mentioned होते है जो कि आपको time निकाल कर जरूर पढ़ना चाहिए यहाँ पे एक voucher दिया गया है इस voucher में लिखा गया है कि अगर आप first ATM cash withdraw करते हैं तो आपको 100 rupees का cashback मिलेगा लेकिन मैं कभी भी recommend नहीं करूँगा कि आप credit card से ATM का cash withdraw करना card को कैसे रखना है किस तरीके से use करना है क्या क्या benefit है contactless technology है सारे हैं पे mentioned है आप इसे पढ़ पाएंगे यहाँ पे एक main paper दिया है इसी paper में आपको सारा detail मिल जाएगा इस card का feature benefit and charges तो चलो एक बार हम लोग देख लेते हैं तो सबसे पहले इसे आप open करेंगे तो यहाँ पे बताया गया है कि किस तरीके से cashback मिलेगा तो cashback देखो 10% cashback है every 125 spend पे एक reward मिलेगा एक reward का value एक रुपया होता है चार complimentary आपको railway launch access मिल जाएगा साथी साथ दूसरे page में बताया गया कि contactless card है यहाँ पे mentioned है उसके बाद अगले page में यहाँ पे कुछ vouchers मिल जाएंगे जैसे कि आपको 10% का discount है आपको upgarts courses में the man company में 999 के purchase में 250 का off मिल जाएगा मामा अर्थ में 10% है तो यह आप अपने से पढ़ लेना होता क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत यहाँ पे एक रेलवे का photo मिल जाता है चलो मैं card cover भी दूँ तो सबसे पहले उपर में IRCTC का logo मिल जाएगा क्योंकि यह SBI ने IRCTC के साथ co-branded करके card को launch किया है यहाँ पे आपको SBI card की branding देखने को मिल जाएगी contact list आप यहाँ पे पांच जरगा transaction कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे NFC का भी support देखने को मिलता है रूपे platinum के तरफ से certified है जो कि आप देख पाऊगी यहाँ पे clearly mentioned है रूपे platinum यहाँ आपका card का number mentioned होता है और यहाँ पे नीचे में एक loyalty number होता है इस loyalty number को मैंने height कर दिया इस number का क्या काम होता है मैं आगे चल के आपको वीडियो में बता दूँगा तो अबरोल आप card का design देख सकते हो काफी unique तरीके का design है और सभी credit card से आपको अलग देखने को मिलेगा तो यह है आपका RCTC credit card का overview जो कि मैंने आपको इस वीडियो में दिखा दिया है बहुत सारे लोग comment करते है कि card का आपको limit कितना दिया गया है तो limit आप देख सकते हो credit limit जो इसमें दिया गया है वो मात्रेहां पे 20,000 रुप्या दिया गया है और cash limit जो withdraw limit है वो इसका यहाँ पे 2000 है तो यह percent to percent vary करता है जैसा आपका salary slip या ITR होगा उसी basis पे आपको यहाँ पे limit भी दिया जाएगा तो यहाँ पे बहुत ही कम limit मिला है मात्रेहां पे 20,000 का limit है जो की time to time pay करने से limit भी increase हो जाता है तो चलिए अब हम लोग इसके charges and benefits को cover करते हैं तो इसके लिए हम लोग SBI के officially website के उपर आ चुके हैं जहां सारा detail mentioned है तो सबसे पहले जो यहाँ पे highlight किया गया है वो इसका charges को highlight किया गया है यहाँ बोला जा रहा है कि अगर आपको यह card मिलता है तो आपको सुरुवात में as a joining charge यहाँ पे 500 रुपिया पिलस GST पे करना पड़ेगा लेकिन अभी एक offer चल रहा है जिसमें आपको यहाँ पे कोई भी joining charge नहीं लिया चारा है इस card का जो हर साल आपको fee पे करना होगा वो बहुत ही normal है मातर यहाँ पे आपको 300 रुपिया इस card का हर साल annual fee पे करना होता है चलिए हम लोग इसके कुछ privilege benefit को देखते हैं तो सबसे पहले welcome benefit बताया गया है जहाँ पे clearly mentioned है कि no joining fee till 31st March 2021 यानि कि clearly mentioned है कि जो अभी मैंने joining charge आपको बताया 500 रुपिया प्लस GST वो आपसे नहीं लिया जाएगा अगर आप 31st March 2021 से पहले इस card को apply कर लेते हो welcome benefit में एक और आपको reward point दिया जाएगा जिसमें बोला जा रहा है कि जिस दिन ये card आपको issue होता है उसके 45 दिन के अंदर अगर आप minimum 500 रुपिया आपे spend करते हो यानि कि एक transaction करते हो 500 रुपिया का तो आपको 350 रुपिया जाएगा जो कि as आपको welcome benefit देखने को मिलता है कुछ और यहाँ पे welcome benefit है यहाँ बोला जा रहा कि अगर आप ATM से cash withdraw करते हो 30 days के अंदर तो आपको 100 रुपिज का cash back मिलेगा जो कि मैंने आपको unpacking वीडियो में definitely बोला कि यह चीज़ आपको नहीं करना है यहाँ पे एक reward point का जो value होगा वो यहाँ पे पूरा 1 रुपिज होता है अब हम लोग इसके main highlight के बारे में बात करते हैं क्योंकि यह co-branded है IRCTC के साथ तो obvious ही बात है आपको railway ticket में ही ज़्यादा यहाँ पे benefit मिलेगा तो यहाँ पे कैसे benefit है अगर आप AC1, AC2, AC3, AC या CC में कोई भी ticket book करते हो IRCTC के website और app के जरिए तो आपको 10% का value back reward point यहाँ पे दिया जाएगा लेकिन यहाँ पे 10% को बहुत ही अच्छी तरीके सा highlight किया गया है लेकिन असलियत में आपको बताना शोंगा बहुत ही अंदर mention है देखो इनके आप terms and condition वाले page में जाओगे तो यहाँ पे आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा कि यहाँ पे बहुत ही बड़ा partiality किया गया है यहाँ पे date या month के wise यहाँ पे points आपको मिलेगा आपको 4 points ही देखने को मिलेगा वही अगर आप 15th January से 31st March और 15th July से 15th September के बीच में अगर आप ticket book करते हो देन जाकर के आपको 10 points यहाँ पे देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही बड़ा partiality यहाँ पे किया गया है जिसे इन्नों ने बहुत ही अंदर लिजा करके mention किया गया है तो यह आपको जानना बहुत जरूरी है यहाँ पे चार्ट के तरीके से आपको समझाया भी गया है कि आपको 10% मिलेगा तो देखो 4% में कितना ज्यादा difference है 88 रुपीज होता है 4% किसा आप से और वही टिकट का प्राइस अगर 10% मिलता है तो 221 होता है तो यह चार्ट के जरीए भी आप देख सकते हो कि कितना ज्यादे हाँ पे difference हो जाएगा तो यह इसका value back है जो मैंने आप बताया जो कि आपको जानना बेहत तेहाँ बे जरूरी था चलो हम लोग कुछ और reward benefit के बारे में बात करेंगे every 125 रुपीज spend करने पर एक reward point दिया जाएगा जिसका value एक रूपया होता यानि कि हर 125 रूपया में आपको एक रूपया पर ऐसा reward point दिया जाएगा जिसमें 1% का जो transaction charge होता है आप जब भी RCTC में कभी टिकट बुक करोगे तो आपको 1.8% something का यहाँ पे convenience charge देना पड़ता है वो यहाँ पे 1% आपसे नहीं लिया जाएगा गर आप इस credit card से ticket बुक करते हैं जिसमें ट्रांजेक्शन आपको 500 से 3000 के बीच में करना है जिसमें आप पर billing cycle यहाँ पे 100 रूपीज का ही यहाँ पे VBR ले सकते हैं इस card में सबसे benefit वाला बात यह है कि इसमें आपको railway का भी lounge access मिल जाएगा जिसमें पर साल आपको यहाँ पर 4 complimentary railway lounge access मिलेगा जिसमें एक quarter में आप सिर्फ एक बार ही railway lounge access कर सकते हैं जिसमें बहुत ही selected जगहों पे railway का lounge इसका मैं चार्ट यहाँ पे दिखा देता हूँ यहाँ देख सकते हैं टोटल यहाँ पे 5 सिटी है देली जैपूर आगरा अहमदाबाद और मदुरई इसमें डीटेल मेंशन है कि कौन से प्लाटफॉर्म में आपको यहाँ पे lounge access मिल जाएगा तो lounge access भी कर सकते हैं यह सबस यहाँ पे ज्वानिंग मता है कि 500 यहाँ पे ज्वानिंग फी है और पर साल यहाँ पे चार्ज दिया जाएगा वह 300 रुपया है साथी इसके जितने भी cash advance फी है सब यहाँ पे में इतना डीटेल में जाता हूँ क्योंकि वीडियो काफी जादे लंबा हो जाएगा तो आप सब्सक्राइब करने का प्रोसेस बहुत ही आसान है यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जैसा आप क्लिक करते हैं तो बेसिक्स आपको डीटेल वगरा देना पड़ता है जिसमें आपका जो भी employment होगा वह आपको बताना होगा नाम वगरा बताना पड़ेगा तो उसके बाद फिर जब आप यह form को fill up कर देंगे देखिए जो form होता है इसे आपको fill up करना है यह fill up करेंगे तो अगर आप eligible हो जाते हैं credit card department approve कर देता है दिन आपको यह credit card असानी से मिल जाएगा एक सबसे बड़ी demerits का आप समझ लीजे जो भी आपको reward point दिया जाएगा ना तो आप उसे cash मे redeem कर सकते हो और ना ही वो आपके credit card में credit किया जाएगा वो जो भी reward point होता है उसे सिर्फ और सिर्फ आप IRCTC के website में trend decade booking करने पे ही use कर सकते हो इसके लिए process बिलकुल असान है आप IRCTC के website में account से login करेंगे make sure आपको यही करना होगा कि जिस number से आपका credit card बना हुआ है उसी number से IR diversity C का भी account होना चाहिए जैसा आप यहाँ पर login करते हैं उपर में loyalty का section मिलता है यहाँ पर add loyalty account का option मिलेगा यहाँ आप click करेंगे जैसा आप यहाँ पर click करते है enter your loyalty number आपको बताना पड़ेगा तो मैंने unpacking video में आपको दिखाया था कि जो भी आपका credit card है आपके नाम के नीच account number यहाँ पर verify हो जाता है और जैसे यह verify हो जाएगा आप जब भी RCTC के website में ticket book करोगे तो payment page में आपका जो भी loyalty cash होगा उसे आप वहाँ पर redeem कर सकते हो तो यह बहुत important बात है कि जो भी reward point आपको मिलेगा उसे सिर्फ हो सिर्फ आप RCTC के website में ही use कर पाओगे so I think so आपको अब सारा कुछ समझ आ गया होगा चलो इस credit card के उपर मैं अपना कुछ opinion देना चाहूँगा देखो इस credit card में मेरेको दो downside लगे जो की काफी बड़े है सबसे बड़ा downside तो यह है किसमे partiality किया गया है बोला तो जा रहा है कि 10% का आपको reward value back देखने को मिलेगा ल हो तो credit card में 1.8% something का आपको यहाँ पर convenience charge pay करना होता है तो इस credit card में क्या है कि इसमें बोला गिया कि 1% का ही विवयर मिलेगा तो something आपको 0.8% और GST pay करना ही पड़ेगा तो यह एक बहुत बड़ा downside है मेरे हिसाब से पूरा यहाँ पर zero processing fee होना चाहिए कोई भी आपे charge नही लिया जाता है तो यह बहुत ही बड़ा downside है कि 1% का ही वेवाप मिला पूरा 1.8% यहाँ पर होना चाहिए तीसरा downside मेरे को यह लगा कि इसमें जो भी आपको cashback reward मिलेगा यह सिर्फ आप IRCTC के website में redeem कर सकते हैं ना तो इससे आप cash में convert कर सकते हैं और ना ही से card में apply करवा सकत तो यह तीन downside है अगर आप इससे संतुष्ट हो तो definitely आप इस card को ले सकते हो अब देखो इस card को क्यू लेना चाहिए मैं आपको बहुत ही अच्छी तरीके से बताना चाहूंगा देखो सबसे पहले तो इस पे railway का lounge access देखने को मिलेगा जो कि सबसे बड़ा plus point है क्योंकि AC में आपको मिल जाएगा जगा बहुत ही अच्छा रहता है normal platform में रहने से अच्छा आप launch access में जाओगे तो यह आपको काफी benefit पहुँझाएगा दूसरा benefit तो यह है कि यह SBI के साथ co-branded है इसका मतलब यह हुआ कि आपको भले IRCTC में जादे profit मिले या ना मिले आए दिन Amazon flip card में SBI के credit card में offer आते रहते हैं तो IRCTC तो भले आपको cashback देगी ही transaction करने पे लेकिन Amazon flip card में आया दिन आते रहते offer तो definitely अगर आपको यह card मिलता है तो इसे आप reject नहीं करना 100% ले लेना अगर आपको IRCTC में traveling उतना नहीं है फिर भी ले लेना क्यूंकि flip card Amazon में offer आते रहते है SBI card में आपको अकसर 10% का cashback देखने को मिलेगा जो कि instant discount होता है तो उस basis पे भी यह card बहुत ही अच्छा है और इस card को definitely उन लोग को लेना चाहिए जितने लोग जो है railway से बहुत ही जादे travel करते हैं 100% आपको अभी market में SBI का यह card ही जादे value back provide करवाएगा तो definitely आपको normal credit card मे ज्यादा benefit इसी में ही देखने को मिलेगा तो 100% traveler हो अगर train से ज्यादे आप सफर करते हो तो definitely आपको यह card देना चाहिए तो यही थी आज की video I think so मैंने यहाँ पर सारा आपका dots clear कर दिया सारा आपको overview अच्छे से दिखा दिया तो वीडियो अगर ज़रा भी helpful लगा तो please इस को मैंटी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं कोई डाउट बसता तो कमेट कर ना भूले मिलते हैं अब तक के लिए जय हिंद जय भारत